नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टोटल सर्किट चैनल में। दोस्तों, आप मल्टीमीटर तो यूज़ में लेते ही होंगे। ज़्यादातर जो मल्टीमीटर का यूज़ में लेते हैं वो या तो इस टाइप का होता है या इस टाइप का मल्टीमीटर होता है। दोस्तों, जो भी ये इस टाइप के मल्टीमीटर होते हैं उनमें एक समस्या आती है, इसको या तो बार बार घुमाने से इसके जो पीसीबी में ट्रैक होते हैं वो घिस जाते हैं, या इसको गलत रेंज में लगाने के कारण से ये मीटर जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं। तो इनको ख़राब होने के बाद में या तो फेंकना पड़ता है या इसको कचरे में डालना पड़ता है। दोस्तों, इसको कचरे में डालने से पहले आप ये वीडियो देख लो, आपके कुछ ये मीटर काम में आ जाए। इसको एक फिक्स रेंज के लिए काम में ले सकते हैं, जैसे इसको डीसी वोल्ट मीटर भी बना सकते हैं, Dc current meter भी बना सकते हैं, या इसको रेजिस्टेंस मीटर भी बना सकते हैं। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो इस टाइप के जो मीटर होते हैं उनको आप रिपेयर भी आसानी से कर सकते हो। अब यहाँ पर मेरे पास ये दो मल्टीमीटर हैं, ये दोनों ख़राब पोजीशन पे है। जैसे ही मैं इसको मल्टीमीटर को चालू करता हूँ तो वोल्टेज की रेंज पे ये ज़ीरो ज़ीरो नहीं दिखा रहा और किसी भी रेंज पर ये सही काम नहीं करता। दूसरे को चालू करता हूँ तो ये वोल्टेज की रेंज में ऑलरेडी पहले से ही काउंटिंग दिखा रहा है और सभी पे ये काउंटिंग दिखाता है और रेजिस्टेंस मोड पे भी ये सही नहीं काम करता। इन मल्टीमीटर को ठीक करने से पहले मैं आपको जो यहाँ पर ये डिस्प्ले आईसी आती है इसकी, उसका Circuit Diagram दिखा देता हूँ। तो इनको ठीक करने में या मॉडिफाई करने में बहुत ही सुविधा होगी। यहाँ पर मैंने ये Circuit Diagram बना रखा है, जो मल्टीमीटर में यहाँ पर ये आईसी लग रही है, इसका ये Circuit Diagram बना रखा है। इस आईसी का नंबर है I C L seven one zero six, ये आईसी आती है और ये चवालीस पिन की आईसी आती है। और इसको चालू करने के लिए एक नाइन वोल्ट की बैटरी लगाएंगे यहाँ पर, और इस बैटरी का V minus pin number चौंतीस के साथ में लगेगा और V plus pin number आठ के साथ में लगेगा। V plus के बीच में एक मल्टीमीटर को ऑन ऑफ करने के लिए स्विच लगा देंगे यहाँ पर, या पहले से ही मल्टीमीटर में ये मौजूद भी होता है और नहीं अन्यथा अलग से भी लगा सकते हैं ये। और इसकी पिन नंबर नौ से लेकर के बत्तीस तक ये सभी पिनें डिस्प्ले की पिनें हैं, ये सभी पिन। और इसमें ये पता लगाना मुश्किल होता है इसमें पिन नंबर वन कौन सी है और चवालीस नंबर पिन कौन सी है। तो दोस्तों, यहाँ पर ये पिन नंबर पैंतीस पर आपको ये कैपेसिटर मिलेगा, ये चार सौ सत्तर नैनो फेरेड का, और पिन नंबर छत्तीस पर सैंतालीस किलो ओम की ये रेजिस्टेंस, और पिन नंबर सैंतीस पर ये दो सौ बीस नैनो फेरेड का ये कैपेसिटर मिलेगा। इन्हीं कंपोनेंट से ये पता लगा सकते हैं, ये पैंतीस नंबर से लेकर के छत्तीस नंबर है।
और यहाँ पर देखेंगे तो पिन नंबर सिक्स पर एक हंड्रेड किलो ओम की रेजिस्टेंस मिलेगी। पिन नंबर चार पर एक हंड्रेड पिकोफेरेड का ये कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पर। और इकतालीस और बयालीस पर एक पॉइंट वन माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर लगा हुआ है। पिन नंबर अड़तीस, चालीस और तैंतालीस, इन सभी पिनों को कॉमन के साथ में जोड़ देंगे। यहाँ पर जो मल्टीमीटर में ये कॉमन होता है इसके साथ में जोड़ देंगे सभी पिनों को। पिन नंबर चवालीस पर एक वी रेफरेंस वोल्टेज सेट करेंगे। यहाँ पर जो वी रेफरेंस वोल्टेज सेट होगा वो 100 मिली वोल्टेज का सेट करेंगे। यहाँ पर ये are to की रेजिस्टेंस और आर वन की रेजिस्टेंस लगाकर सेट कर सकते हैं, या हो सकता है पहले से ही ये आपको मिल जाए, अगर नहीं मिले तो इस प्रकार से आप सेट कर लेना इसमें। और यहाँ पर मैंने एक ये डेसिमल पॉइंट बना रखा है, ये वन के की रेजिस्टेंस लगा करके इसको पॉजिटिव से एक वन के की रेजिस्टेंस लगा करके डेसिमल पॉइंट को चालू कर सकते हैं। वो यहाँ पर ये पॉइंट होता है इस मल्टीमीटर में, ये पॉइंट ये ऐसे लगाएंगे, इसको पॉजिटिव से इसको पॉइंट को ऐसे चालू करेंगे। तो इस टाइप का मल्टीमीटर होता है उसको पॉजिटिव से जोड़ेंगे, और इस टाइप का मल्टीमीटर होता है उसको नेगेटिव से डेसिमल पॉइंट को चालू करेंगे। ये नेगेटिव से चालू होगा और इसमें पॉजिटिव से चालू होगा। पिन नंबर उनचालीस इसकी वी वोल्टेज पिन है। यहाँ पर देखेंगे तो एक वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस मिलेगी। जैसे ही यहाँ पर एक वोल्टेज का सिग्नल देंगे तो इसके डिस्प्ले पर काउंटिंग होगा। जैसे मान लो यहाँ पर एक सौ निन्यानवे मिली वोल्टेज का सिग्नल देंगे तो डिस्प्ले पर काउंटिंग होगा, वो वन नाइन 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 की काउंटिंग दिखाएगा ये मीटर। और इसको डीसी वोल्टेज टेस्ट करने के लिए इस प्रकार से ये रेजिस्टेंस नेटवर्क लगा देंगे यहाँ पर, और इस वन मेगा ओम के रेजिस्टेंस के आगे एक वन के के रेजिस्टेंस लगा करके इसको कॉमन के साथ में जोड़ देंगे। और जैसे ही यहाँ पर वोल्टेज का सिग्नल देंगे, जैसे मान लो एक पॉइंट नाइन वोल्ट का अगर फुल स्केल देखना है इस मल्टीमीटर में तो हंड्रेड किलो ओम की रेजिस्टेंस लगाएंगे, उन्नीस वोल्ट का देखना है तो सौ किलो ओम की और एक सौ निन्यानवे वोल्ट की, ऐसे ही डीसी वोल्टेज टेस्ट कर सकते हैं इसमें। और इसको ऐसे जोड़ देंगे तो ये डीसी वोल्टेज दिखा देगा। तो ये तो मान लो ये डीसी वोल्टेज के लिए हो गया। और करंट टेस्ट करने के लिए यहाँ पर एक शंट रेजिस्टेंस लगाएंगे बीच में, जो यहाँ पर मल्टीमीटर में एक शंट रेजिस्टेंस लगी हुई होती है, यहाँ पर इसके जगह पर एक शंट रेजिस्टेंस लगाएंगे। इस शंट रेजिस्टेंस को कॉमन के साथ में जोड़ देंगे और यहाँ पर जो एम्पियर है ये एम्पियर इसके साथ में जोड़ देंगे और इसको सीधा पिन नंबर उनचालीस से जोड़ देंगे तो ये करंट दिखाना चालू करेंगे। और इस Circuit Diagram की तरह ही इस मल्टीमीटर को चालू करते हैं, इसको वोल्टेज के लिए हो या करंट के लिए। आपको मैं एक बात और बता देता हूँ, यहाँ पर जो शंट रेजिस्टेंस लगेगी, अगर जैसे मान लो यहाँ पर वन पॉइंट नाइन एम्पियर की इसमें एक्यूरेसी देखनी है फुल स्केल पे, ये शंट रेजिस्टेंस आएगी वो पॉइंट वन ओम आएगी। उन्नीस पॉइंट नाइन एम्पियर तक इसमें देखना है तो पॉइंट जीरो वन ओम की लगेगी इसमें शंट रेजिस्टेंस।
और एक सौ निन्यानवे एम्पियर तक भी ये दिखा देगा। लेकिन ये शंट रेजिस्टेंस यहाँ पर जो लगाएंगे और ये वायर काफ़ी इसके हल्के हैं, वो जल जाएंगे। वो जो एक सौ निन्यानवे एम्पियर टेस्ट करने के लिए शंट रेजिस्टेंस लगाएंगे वो बाहर से ही लगाएंगे, वो मोटी शंट रेजिस्टेंस लगेगी और उस शंट रेजिस्टेंस के दोनों वायर को इस जगह पर लगा देंगे तो वो एक सौ निन्यानवे एम्पियर भी दिखा देगा ये मल्टीमीटर। तो इसको कैसे लगाते हैं और आगे मैं दिखाता हूँ। अब पहले इस मीटर में यहाँ पर देखेंगे, ये नीचे वाले ये दो प्रिंट हैं, ये चालू बंद करने के हैं। जैसे ही ये आपस में शॉर्ट हो जाते हैं तो ये मीटर चालू हो जाता है और यहाँ पर आके ये ऑफ हो जाता है। अभी ये ऑफ है और जैसे ही मैं इन दोनों को टच करूँगा तो ये चालू हो जाएगा। ये चालू हो गया ऐसे। इनको आपस में सोल्डिंग कर देंगे यहाँ पर और चालू करने के लिए एक वायर का टुकड़ा लगा देंगे यहाँ पर दोनों में। ये चालू हो गया है मीटर। थोड़ा मैं डिस्प्ले को ठीक कर लेता हूँ। अब मैंने यहाँ पर जो वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस लग रही थी पिन नंबर उनचालीस पर, उसकी जगह पर ये हंड्रेड किलो ओम की रेजिस्टेंस लगा दी है, या वन मेगा ओम की भी लगा सकते हैं। इस मीटर को जैसे ही इस रेजिस्टेंस को कॉमन के साथ में टच करेंगे तो ये मीटर में ज़ीरो ज़ीरो की काउंटिंग आ गई है ऐसे। और अब एक कॉमन में एक रेजिस्टेंस और लगा देते हैं वन किलो ओम की वोल्टेज टेस्ट करने के लिए।
यहाँ पर इस Circuit Diagram की तरह। और यहाँ पर मैंने उन्नीस वोल्टेज के लिए टेस्ट करने के लिए हंड्रेड किलो ओम के एक रेजिस्टेंस और लगा देते हैं। और अभी यहाँ पर जीरो जीरो की काउंटिंग आ रही है और एक में कॉमन में ये लगाएंगे। और जैसे ही मैं ये बैटरी को जोड़ता हूँ तो ये वोल्टेज दिखाएगा ऐसे, ये सेवन पॉइंट सिक्स वोल्टेज दिखा रहा है ऐसे। तो यहाँ पर इस पॉइंट को चालू कर देंगे तो ये सेवन पॉइंट सिक्स वोल्टेज दिखाना चालू कर देगा ऐसे। और पॉइंट को चालू करने के लिए यहाँ पर ये दो प्रिंट है, इनको आपस में ऐसे शॉर्ट करेंगे तो ये पॉइंट चालू हो जाएगा ऐसे। मैं सही से शॉर्ट करके दिखाता हूँ इसमें, देखेंगे इनको ऐसे शॉर्ट करेंगे तो ये पॉइंट चालू हो गया है यहाँ पर। और इस पॉइंट को चालू करेंगे तो इनको आपस में शॉर्ट करेंगे ऐसे। तो मैं इस पॉइंट को चालू कर देता हूँ यहाँ से। और अब यहाँ पर ये पॉइंट चालू हो गया है। ये सेवन पॉइंट सिक्स वोल्टेज दिखा रहा है सही। ऐसे तो इसमें वोल्टेज को टेस्ट कर सकते हैं। और अब करंट टेस्ट करने के लिए इसको एम्पियर के साथ में जोड़ देंगे यहाँ पर। और एम्पियर टेस्ट करने के लिए अब एक रेजिस्टेंस लगाएंगे इसमें, ये पॉइंट ज़ीरो वन ओम की रेजिस्टेंस लगाएंगे यहाँ पर। और इस रेजिस्टेंस को मैं टेस्ट करके भी दिखा देता हूँ। मेरे पास ये एक मिली ओम मीटर बनाया हुआ है मेरा खुद का ही। इस रेजिस्टेंस को मैं लगाता हूँ यहाँ पर। तो मैंने इस रेजिस्टेंस मीटर को एक सौ निन्यानवे मिली ओम की रेंज पे कर रखा है। तो ये टेन मिली ओम दिखा रहा है और इसको ओम पे करते हैं तो पॉइंट ज़ीरो वन ओम की रेजिस्टेंस है। ये इतनी एक्यूरेसी के साथ में ये मीटर दिखाता है। ये मैंने खुद ही बनाया है। और अगर इस मीटर को इन मल्टीमीटरों में देखना है तो मैं आने वाले वीडियो के अंदर वो भी बना दूंगा इसके बारे में।
दोस्तों अब इसको मैंने पहले वोल्टेज टेस्ट किया था और अब इसमें करंट को भी टेस्ट करते हैं। करंट को टेस्ट करने के लिए जो मैंने यहाँ पर पहले इसको पावर ऑन के लिए डायरेक्ट किया था उसको मैंने हटा दिया है और इस पॉइंट को भी यहाँ से चालू कर दिया है ये वायर का टुकड़ा लगा करके। और यहाँ पर अब इस स्विच में देखते हैं तो स्विच के सभी पिनों को निकाल देंगे और जो इसके पास में है ये ऑन ऑफ करने के लिए इसी को रहने देंगे और सभी को निकाल देंगे यहाँ से, क्योंकि ऑन ऑफ करने के लिए अलग से स्विच नहीं लगाएंगे, इसी स्विच से ऑन ऑफ करेंगे इस मीटर को। और अब इसको कहीं भी घुमाएं, कैसे भी घुमाएं, ये सिर्फ ऑन का ही काम करेगा, ऑन ऑफ का ही काम करेगा ये केवल। अब इसको एम्पियर मीटर बना दिया है और यहाँ पर जो मैंने ये पिन नंबर 44 पर जो 100 मिली वोल्टेज बताए थे वो वोल्टेज की रेंज पर भी वही होने चाहिए और एम्पियर की रेंज पर भी वही होने चाहिए। तो मैं इस वोल्टेज को भी टेस्ट करके दिखा देता हूँ। वोल्टेज को मैंने मिली वोल्टेज की रेंज पे कर दिया है, ये 200 मिली वोल्टेज की रेंज पे कर दिया है मैंने मीटर को। और कॉमन पे लगाएंगे ब्लैक पावर को और यहाँ पर वोल्टेज टेस्ट करेंगे तो ये पॉइंट यानी 98 मिली वोल्टेज आ रहे हैं और ये कॉमन है। और इस Circuit Diagram की तरह सभी के मैंने कनेक्शन कर दिए हैं। और अब इसको करंट भी टेस्ट करके देखते हैं इसमें। अब करंट टेस्ट करने के लिए मैं इस रेड प्रोब को तो यहाँ पर लगा देता हूँ और ब्लैक को कॉमन पे लगा देता हूँ और एक मीटर और ले लेता हूँ करंट को। इसको भी करंट मोड पे कर दिया है मैंने 20 एम्पियर की रेंज पर। और इसकी ब्लैक प्रोब को इसके साथ में जोड़ देता हूँ और ये करंट पे चालू कर देता हूँ मैं। और अभी देखते हैं तो यहाँ पर 4.3 एम्पियर आ रहा है और इसमें भी आ रहा है। जैसे जैसे मैं करंट को कम ज़्यादा करता हूँ तो कम होता है या नहीं होता है।
और भी यानी इसको 10 एम्पियर से ऊपर भी टेस्ट कर सकते हैं आप इसमें। अगर थोड़ा बहुत करंट ऊपर नीचे हो तो यहाँ पर जो 100 मिली वोल्टेज सेट है उसको कम ज़्यादा करके इस करंट को या वोल्टेज को भी सेट कर सकते हैं। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आपको यह वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आपको ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching, have a nice day.